So good evening students, welcome to my channel. आज मैं आपको इंट्रोड्यूस कराऊंगी कि hibiscus Rosa sinensis जो हम फ्लावर लेते हैं उसका मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फ्लावर का पूरा इंट्रोडक्शन मैं आपको बताने जा रही हूँ। Okay, so this is the flower of Rosa sinensis. Okay, इसको hibiscus Rosa sinensis भी बोला जाता है और इसको चाइना रोज भी बोलते हैं। ठीक है बेटा, अब मैंने क्या किया है कि इस फ्लावर का एक एक पार्ट आपको मैं समझाऊंगी। ठीक है, so these are the petals of this flower. Okay, so petals क्या होते हैं, हमेशा कलर्ड होते हैं और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव पार्ट होता है। वाई, क्यों होता है? Petals are always found to be attractive and colourful to attract the insect, क्योंकि बेटा पॉलिनेशन में इनका भी बहुत बड़ा रोल होता है। ठीक है, अब जो इंसेक्ट होगा वो क्या देखेगा, कलरफुल पेटल्स को देखेगा और इनकी साइड क्या होगा, अट्रैक्ट होगा। ओके, सो आप फ्लावर में एक ग्रीन कलर का पार्ट देखते हैं नीचे जो होता है, जो फ्लावर के बेस में होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं सेपल्स। ओके, सो सेपल्स क्या होते हैं, ऑलवेज ग्रीन इन कलर। ठीक है, अब ग्रीन कलर का क्या रोल है, क्योंकि जो हमारा फ्लावर है उसको न्यूट्रिशन भी तो चाहिए ना, तो वो कहाँ से मिलता है, ग्रीन कलर से, क्योंकि ग्रीन कलर का जो होता है वो रेस्पॉन्सिबल होता है समवेयर फोटोसिंथेसिस के लिए। ओके बेटा, so these green colour part is known as sepal. Okay, so move to next. This is the full part of male and female reproductive part of the flower. So आप अपर साइड में ये देख सकते हैं, ये है हमारा स्टिग्मा, उसके बाद ये स्ट्रक्चर आती है हमारी, ये है स्टेमन, उसके बाद ये पर्टिकुलर पार्ट आता है, ये स्टाइल होता है, एंड बेस में यहाँ पर ओवेरी प्रेजेंट होती है, और this is the thalamus. Okay बेटा, सो थैलेमस क्या होता है, एक होल्डिंग पार्ट होता है जो फ्लावर की फुल अपेंडेजेस को क्या करता है, होल्ड करके रखता है। यहाँ पर ओवेरी होती है, ठीक है, ओवेरी, स्टाइल एंड स्टिग्मा, ये तीनों तीनों जो पार्ट होते हैं ये क्या होते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। उसके बाद स्टेमन, अब देखो स्टेमन की मैंने एक छोटी सी स्ट्रक्चर की है, ट्राई की है आपको दिखाने के लिए, मैं थोड़ा जूम करती हूँ। यहाँ पे देखिए आप, ठीक है, ये येलो येलो पार्ट जो दिख रहा है आपको, ये है हमारा एंथर, और नीचे रेड कलर का पार्ट दिखा हुआ है, इसको बोलते हैं फिलामेंट। तो एंथर प्लस फिलामेंट बन के क्या बनाते हैं, male reproductive part of the flower. Okay बेटा, सो I hope आपको hibiscus Rosa sinensis का फुल इंट्रोडक्शन अच्छा लगा हो। So thank you for watching my video, thank you.